टोक्यो ओलंपिक में भारतीय खिलाड़ियों की किट पर नहीं होगा चीन की कंपनी का नाम, आईओए ने लिया ये फैसला। पिछले गुरुवार को नई किट का हुआ था अनावरण। भारतीय ओलंपिक संघ ने फैसला किया है कि इस साल जापान की राजधानी टोक्यो में 23 जुलाई से आठ अगस्त के बीच होने वाले ओलंपिक खेलों में चीन की कंपनी ली निंग उसकी आधिकारिक किट स्पॉन्सर नहीं होगी और देश के खिलाड़ी खेलों के महाकुंभ में बिना ब्रांड की किट पहनकर उतरेंगे। आईओए ने मंगलवार को एक बयान जारी कर इस बात की जानकारी दी है और बताया कि उन्होंने देश के लोगों की भावनाओं को ध्यान में रखते हुए यह फैसला लिया है। दरअसल भारतीय टीम की किट प्रायोजक चीन की कंपनी ली निंग थी और पिछले सप्ताह जब टीम की किट लॉन्च हुई तो सोशल मीडिया पर इसे लेकर विवाद खड़ा हो गया था। ऐसी खबरें हैं कि इसके बाद खेल मंत्रालय ने आईओए से कहा कि वह खेलों के लिए चीन की कंपनी को प्रायोजक नहीं रखे। आईओए ने मई 2018 में ली निंग के साथ करार किया था। करार के मुताबिक कंपनी खिलाड़ियों के कपड़े, जूते प्रायोजित करेगी। हालाँकि प्लेइंग किट बनाने वाली कंपनी भारतीय नहीं है, बल्कि चीन की कंपनी ली निंग है। पिछले गुरुवार को जब किट का अनावरण हुआ तो कपड़ों पर ली निंग का नाम था, लेकिन मंगलवार को आईओए ने बयान जारी कर इस संबंध में नई जानकारी दी है और बताया कि भारतीय खिलाड़ियों की किट पर चीन की कंपनी का नाम नहीं होगा।